हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. और दोस्तों, आज के स्टूडियो में हम आपको ट्रांसफार्मर रिपेयर करके दिखाने वाले हैं। तो, तो यहाँ पर मेरे पास एक होम थिएटर आया है वायरिंग के लिए। उसका वायरिंग पूरा टूट चुका था और साथ ही जो इसका ट्रांसफार्मर है उसका भी वायरिंग टूट चुका था। तो मैंने सोचा कि इसके बारे में आपको थोड़ा बता दूं कि यहाँ पे जो ये वायर इसका निकला हुआ है उसका कनेक्शन किस प्रकार से होगा और कैसे आप घर पे इजीली इसका कनेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पे इसका जो वायर यहाँ से टूट जाता है या किसी वजह से यहाँ से निकल जाता है तो बहुत दिक्कत होती है इसको पहचानने में। तो जो नए मैकेनिक है उसके लिए मैं ये शेयर करना चाहता हूँ कि अगर इस प्रकार का जो प्रॉब्लम आपके सामने आए तो आपको घबराना नहीं है, बस आपको चेक करना है सबसे पहले कि आपका प्राइमरी कॉइल सही है कि नहीं है। तो आपको सिंपली करना क्या है कि मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे रखना है और आपको यहाँ पे पहले प्राइमरी वाले को चेक करना है कि आपका ये प्राइमरी वाला कॉइल सही है कि ख़राब है। तो इस प्रकार से आप अगर इसमें रखोगे तो ये बीप का साउंड तो नहीं करेगा, लेकिन यहाँ पे कुछ रीडिंग शो करेगा जिससे आपको पता चलेगा कि इसका जो कॉइल है बिल्कुल सही है। अगर ख़राब रहेगा या कहीं से टूटा हो या डिस्कनेक्ट हो, वो आपका उस कंडीशन में आपका शो नहीं करेगा, ठीक। और यहाँ पे बीप आपका साउंड नहीं करेगा, लेकिन मैं यहाँ पे जब चेक करूँगा तो बीप बताएगा क्योंकि यहाँ पे बहुत कम कॉइल यूज किया गया है। तो यहाँ पे ये तो वायर हमारा बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे चार वायर अगर निकला हो तो किस प्रकार से इसको चेक करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे ये तो एल्युमिनियम का है, तो अच्छे से यहाँ पे इंसुलेटेड को यहाँ से हम हटा लेंगे ताकि हमें चेक करने में आसानी हो। तो यहाँ पे इस प्रकार से आपको चारों वायर को इंसुलेटेड हटा देना है यहाँ पे। और सिंपली करना क्या है कि मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे रखना है और यहाँ पे हम किसी एक वायर को लेंगे, किसी भी एक वायर को ले लेंगे और उसके बाद हम सभी में एक एक को कनेक्ट करके देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे इसका ये कॉइल है, ठीक है, मतलब यहाँ पे दो वाइंडिंग होता है, ठीक है, बारह जीरो बारह, ठीक है। तो ये हमारा एक स्टार्ट होता है वाइंडिंग यहाँ से तो दूसरे पे आता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आपका बीप का साउंड करेगा और यहाँ पे नहीं करेगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि ये ख़राब है। यहाँ पे ज़्यादा कॉइल होता है वो भी पतला वायर होता है, ठीक है, इसलिए आपको यहाँ पे रीडिंग नहीं कर, मतलब बीप का साउंड नहीं दे रहा है।
और यहाँ पे इसका कम बाइंडिंग होता है और मोटा वायर होता है, इसकी वजह से बीप का साउंड देता है। तो यहाँ पे ये तो पता चल गया दोस्तों कि इसका जो वायर है यहाँ से बाइंडिंग होते हुए टर्न लेते हुए ये वायर आता है, ठीक है। तो और दूसरा वाले को चेक करते हैं तो दूसरा वाले का दोस्तों यही होगा, क्योंकि पहले वाला का ये था और दूसरे वाला का ये और ये, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे इसका वायर ये है, तो ये साइड वाले को हमको छोड़ देना है और ये बीच वाले को पकड़ लेना है। यहाँ पे ये बीच वाला हो गया और उसके बाद इस साइड वाले को पकड़ेंगे और यहाँ पे इसको देखेंगे, तो फिर से हम इस साइड वाले को छोड़ देंगे और इस जो बीच वाला दोनों बचा यहाँ पे, ये दोनों को हम आपस में कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि इसमें आपस में कनेक्ट ही करना है, ठीक है। तो मैं इसको आपस में कनेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, इस प्रकार से कनेक्ट कर लेना है। और उसके बाद आपको फिर क्या करना है कि यहाँ पे इस साइड मैंने वायर को साइड किया था, इस साइड मैंने वायर को साइड किया था, तो दोनों को इस प्रकार से कनेक्ट करके हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा अच्छा से काम कर रहा है। अगर यही पे प्रॉपर ज्वाइंट नहीं रहता तो ये हमारा अच्छा से काम नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ पे तीन वायर हमारा निकल गया, जो कि ये बारह है, जीरो है, बारह है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ये तो पता चल गया कि हमारा बारह जीरो बारह यहाँ पे हो गया है। उसके बाद हम इसे वायर कनेक्ट करेंगे और वायर कौन सा कनेक्ट करना है दोस्तों वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे ट्रांसफार्मर में एल्युमिनियम कॉयल को यूज किया गया है, तो आपको एल्युमिनियम वायर ही लगाना है। अगर इसमें कॉपर का होता तब आप कॉपर का वायर यूज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एल्युमिनियम का ही वायर मैं यूज करूँगा, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर में वायर जो यूज किया गया है दोस्तों ये हमारा एल्युमिनियम का है। तो एल्युमिनियम का वायर और एल्युमिनियम का ये कॉयल दोनों में आपस में अच्छा से कनेक्ट हो पाएगा। अगर यही हम इसमें कॉपर का वायर यहाँ पे लगाते हैं तो वो हमारा तो काम करेगा, लेकिन ज़्यादा दिन तक वो चलेगा नहीं। तो आपको यहाँ पे ये इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपके ट्रांसफार्मर में जिस मटेरियल का कॉयल है उसी मटेरियल का आपको वायर लगाना है। तो यहाँ पे एल्युमिनियम का है तो एल्युमिनियम का हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से करने के बाद दोस्तों हम सिंपली इसमें वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे वायर को लगा देते हैं।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस ट्रांसफार्मर को अच्छे से टेप लगा के और यहाँ पे मैंने पेपर को डाल दिया है। अब हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे कि ये हमारा प्रॉपर अच्छा से आ, काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे वायर को चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये बारह हो गया और ये ज़ीरो, तो ये हमारा बारह ज़ीरो काम कर रहा है। और फिर हम दूसरे वाले को देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा बिल्कुल अच्छा से काम कर रहा है। तो ये ट्रांसफार्मर हो गया मेरा बिल्कुल कंप्लीट। तो यहाँ पे दोस्तों इस प्रकार से आप ट्रांसफार्मर में वायर को कनेक्ट कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपका जो वायर है कौन सा ज़ीरो है और कौन सा बारह है और कहाँ पे कौन सा कनेक्ट होगा। तो दोस्तों आप बोलोगे कि इसको चेक करके नहीं दिखाया मैंने, तो दोस्तों यहाँ पे क्वान्टिटी बता रहा है, तो ये हंड्रेड परसेंट है कि जब हम इसमें सप्लाई देंगे तो ये हमारा बारह जीरो बारह का सप्लाई ज़रूर देगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।